लो गाइज वैलकम टू डूर क्लासिज डूर क्लासिज में आपका स्वागत है मैं हूं प्रकाष आज आपके लिए और आज हम पेपर स्वाल करने वाले हैं 5 मार्च 2018 का शिफ्ट 2 का स्वाल का पेपर ठीक है फ्रेंट्स आईए देखते हैं आज हम 25 कुश्चन्स पूरे स्वाल करेंगे जिसमें ग्लोश टेस्ट, PQRS, वनवर्श अप्टिउशन, एंटोनिम्स, अनोनिम्स और सारे जितने भी स्वाल करेंगे ठीक है वन बाइवन आई ये फ्रेंट्स से स्टैट करते हैं हम स्पॉर्टिंग एरर से तो पहला स्पॉर्टिंग एरर जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उसने अपना कंजम्शन मतलब जो खान पान है वो क्या कर दिया कम कर दिया तो मैं आपको बता दूँ कि एडवर्ब है इडवर्ब को किसी प्रेपजिशन से नहीं जोड़ा जाता है ठीक है एडवर्ब डार्र जोडते हैं वन वर्ड एडवर्ब है ये एक शबद काहें इसको डएरेटली जोड़ना है कोई प्रेपजिशन की आशकता नहीं तो she has reduced her consumption कैसे कंजमिशन रेडिश किया considerably काफी अधिक मातरा में consumption मलब कहने का उसने खाना पीना कम कर दिया ठीक है तो two जो preposition है इसको ही आप सकता नहीं है अब अनिस्सेरी है तो third option में आपकी error होगी इसलिए आपको कौन सा option third correct होगा ठीक है ना second question देखेंगे आप second spotting error liquid water cannot exist on the surface of Mars liquid water जो है cannot exist नहीं exist कर सकता है रह सकता है on surface of Mars, Mars की surface पर as to low atmospheric pressure मतलब कहने का यहाँ पर यह भाव देना चाहरे हैं कम atmospheric pressure के कारण और कौन सा कर कम atmospheric pressure which is less than जो की है वो atmospheric pressure which is less than 1% of earth जो की कम है अर्थ के 1% से भी मतलब कहने का except CY at the lowest elevation for short period except CY किसके at the lowest elevation मतलब कहने का सब छोटी छोटी उंचाईयों के छोटी elevation होता है mountain कह सकते हो छोटी उंचाई जो बहुत ही कम उची हो ठीक है तो lowest elevation छोटे छोटे पर होता हो छोटे छोटी उंचाईयों तक for short period थोड़ी समय के लिए मलब जो liquid water है वो मार्स की surface पर नहीं exist कर सकता है किस कारण से लो atmospheric pressure के कारण और कैसा low atmospheric pressure which is less than 1% of earth लेकि earth के बाद ये आपका डिटर माइनर होगे इसके बाद एक noun आना चाहिए ठीक है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि अगर आपका subject और object दोनों में same noun का repetition होता है तो object वाला noun या फिर subject वाला जो भी आप समझ सकें उसको छोड़ सकते हैं apostrophe के साथ तो जिसे earth है न which किसके लिए आया बताएए which आया है which is less जो की कम है 1% से भी जादा कौन कम है atmospheric pressure तो atmospheric pressure के लिए which आया है तो atmospheric pressure is less than 1% of earth इतने में छोड़ दिया तो इसके बाद हमें अपने से understood है ये हमें समझना चाहिए कि atmospheric pressure यहाँ पर भी है ठीक है उस atmospheric pressure से जो atmospheric pressure earth के 1% atmospheric pressure से भी कम है ठीक है तो वहाँ पर liquid water exist नहीं कर सकता तो यहाँ पर जो error का part है वो यहाँ पर है as to इसको आप ध्यान दीजिए liquid water नहीं exist कर सकता है मार्स में कम atmospheric pressure के कारण यह तो केवल adjective phrase है इसको आप छोड़ दीजिए ना भी पढ़ें तो चलेगा फिर sentence को पूरा करिए पहले तो liquid water exist नहीं कर सकता मार्स में कम atmospheric pressure के कारण सिवाए कहाँ कि सिवाए चोटी उचाईयों के कम समय के लिए कम समय के लिए चोटी उचाईयों पर exist करता है liquid water बहुत ही कम समय के लिए exist करता है लेकिन और surface पर मार्स में कहीं exist नहीं कर सकता है और किस कारण से? atmospheric, low atmospheric pressure कारण तो as to के कारण का मतलब नहीं दिता यहाँ पर आप क्या लिखना चाहिए? यहाँ पर आपको लिखना चाहिए due to क्या लिखेंगे आप? due to लिखेंगे अगर तो आपको correct meaning देगा यहाँ पर तो अगर आप due to लिख दिए हैं यहाँ पर liquid water cannot exist on the surface of Mars due to due to low atmospheric pressure अब liquid water exist नहीं कर सकता मार्स में कम atmosphere pressure के कारण तो due to का meaning correct हो जागा due to की जगा और कुछ भी कर सकते हैं on account of भी कर सकते हैं owing to be कुछ भी कर सकते हैं ठीक है मलब sense यही देना है आपको तो कौन से पार्ट में error होगी? फर्स्ट पार्ट में आपके error होगी मलब कहने का option one correct होगा इतनी छोटी सी error थीस में ठीक है ना? आगे बढ़ते हैं third number question की और third number में आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको फ्रिंदा blanks भरवाना चाह रहे हैं this is cars I know यह वही car है this is car I know जिसे मैं जानता हूँ अब कैसी car वह आपको बना है the worst car, worst car, mostly worst car one of the worst car आप देखिए यहाँ पर mostly worst car आया है ठीक है? चलिए ठीक है आप पहले यह बताइए कि यहाँ पर super late degree मलब worst car का sense देना है मलब सबसे बुरी car है जिसे मैं जानता हूँ अगर यहाँ पर आप लिखते हो the worst car that is the worst cars I know तो यह सबसे बुरी car है जो मैं जानता हूँ लेकिन आप अगर एक चीज नहीं ध्यान दिये तो आप गलत कर जाओगे the worst भर के mostly worst या worst तो worst के पहले आर्टिकल दा आना चाहिए कि super late degree तो यह option तो आपको वैसे ही कर गया है अब the worst car या mostly ज्यादा तर worst car तो यह भी उतना suitable नहीं है तो इसलिए आप इस option को भी काड़ सकते है अब यह option और यह option इन दोनों में कैसे choose करेंगे तो वह मैं बताता हूँ the worst cars यहाँ पर क्या लिखा है cars लिखा है plural है noun आप बताइए worst car this is that is the worst car अगर आप worst super little लिखते है तो यहाँ पर सीधी सी बात है singular noun भरना चीथा plural क्यों भरा plural भरने का reason क्या है इसने यह option दे रखा है आपको यहाँ पर the worst cars नहीं हो सकता गलत हो जाएगा क्योंकि singular आपको भरना पड़ेगा अगर आप यहाँ one of the worst लिखते हो उन सभी worst carों में से यह भी एक है तो that is one of the worst cars तो इसलिए आपका fourth option correct होगा और first option को भी आप cancel कर देंगे ठीक है तो that is one of the worst cars I know उन worst carों में से एक है जिसे मैं जानता हो ठीक है ना तो fourth option आपका correct हो जाएगा fourth option चौथा नमबर आप question देखेंगे the dash of many archaic and dilatory procedures have proved to be extremely damaging to our governance and society पहले तो आप इसका meaning समझेंगे फिर हम option कितर हो जाएगे ठीक है the dash of many archaic होता है प्राचीन ठीक है old ठीक है बहुत सारी प्राचीन और dilatory procedures लंबे चौणे प्राचीडर प्रक्रियाएं जो होती है बहुत सारी प्राचीन और लंबी चौणी प्रक्रियाएं have to be, have proved to be वो साबित हुई है extremely damaging बहुत ही जादा नुकसान दे to our governance हमारी शाशन और society और समाज के लिए तो किस प्रकार की प्राचीन और dilatory procedure का प्राचीन और dilatory procedure की आखिक क्या चीज़ जो है हमारे लिए बहुत जादा damaging साबित हुई हमारी governance और society के लिए काशन, मलब कहने का सावधान होता है translation अनुवाद होता है revolution होता है क्रांती और imposition होता है लादना, ठीक है, बहुत सारी प्राचीन और dilatory procedures, लंबे चोणे जो आपके procedures होते हैं, प्रक्रिया होती हैं उनकों लाद देना बहुत जादा नुकसान दे है हमारे governance और society के लिए imposition, अगर आप कोई प्राचीन व्योस्था है या प्राचीन प्रक्रिया है कोई प्राचीन कानून व्योस्था को यहाँ प्ला देंगे तो बहुत ही जादा governance में भी नुकसान होगा हमारे समाज को भी, हम पुराने traditions को अपनाते हैं, इससे सती प्रता होगया इस तरह की चीज़े, बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं, जो पुरानी society कैसे damage होगी, तो caution तो हो नहीं सकता, ठीक है कोई negative चीज़ ही होगी, जो इन पर apply होगी, तो हमें नुकसान करेगी, translation अनुवाद तो किसी language में होता है, तो यह भी नहीं होगा, revolution, क्रांती, अगर इनकी क्रांती होती है, तो हमारे नुकसान दे होगी, यह हो सकता है, लेकिन जब हमें imposition word दे रखा, तो हम इसको revolution को नहीं चूज करेंगे, ठीक है प्रक्रियाओं में क्रांती कोई तर्क भी नहीं बनता है, इसलिए imposition होता है, किसी कानून व्योस्था, किसी नियम को लाद देना, तो procedure यह है भी वही चीज, बहुत सारी प्राचीन और dilatory procedures और जो लंबे चौणे प्रक्रियाएं हैं, बहुत लंबी लंबी प्रक्रियाएं, प्रताएं हैं, उनकों अगर हम impose कर लेते हैं, लाद देते हैं, तो हमारी समाज और शाषन में उस था, दोनों के लिए के अनुकसान दे हो जाती है, मतलब थर्ड option आपका totally correct होगा, इसलिए थर्ड option आपको choose करना है, फिफ्ट नंबर question में आप देखेंगे, आपको one of the best express choose करना है, ठीक है, तो curtail क्या होता है, curtail माने होता है, sunshift कर देना, बहुत ही कम कर देना, ठीक है, prolong मतलब होता है, लंबे समय से चला आ रहा, lengthen मतलब कहने का लंबाई बढ़ाना type में, extend माने भी बढ़ा देना होता है, downsize माने कम कर देना, है ना, sunshift कर देना, तो आपका fourth option ये पर निकलता है, वो आपका deduction कहलाता है, निशकर्स जीसे कहते हैं, ठीक है, तो inference माने क्या होगा, निशकर्स, deduction इसका synonym होता है, beginning माने शुरुवात, है ना, preparation माने होता है, तयारी, discovery माने खोज, और conclusion माने भी निशकर्स होता है, जो कि आपका best express option होगा, second option correct है, ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं, seventh number question की और, seventh number question देखेंगे, select the one which is opposite in meaning of the given word, दिये गए शब्द के opposite meaning वाला शब्द आपको choose करना है, ठीक है, अब मैं एक केवल कहने का यहाँ पर notice लिख दिता हूँ, मलब कहने का यह, जैसे कि मैंने लिख दिया कि एक opposite चूज करना, उसके नीचे जो दोनों है, दोनों का यह opposite आपको choose करना, क्योंकि यही जो मलब कहने का notation, यही जो indication दिया है, वो यहाँ पर यहाँ पर आप्शन का यह, पूछ किया रहा है, consensus, consensus मतलब क्या होता है, सहमती होता है, सहमती का opposite क्या होगा, आसहमती है ना, तो आप आसहमती वाला वर्ड आपको खुझना है, accord क्या होता है, accord होता है, समझोता, agreement, जैसे कि आपने नाम बहुत सुना होगा, अगर आप newspaper सहमती टाइप का, consent माने भी सहमती होती है, ठीक है, consensus से ही consent टाइप का बना है, unity माने एकता होता है, और discord माने होता है, विवाद, discord माने विवाद या ऐसहमती, विवाद कब होता है, जैसे आपने एक phrase पढ़ाओगा, वो, मलब इंडियम पढ़ाओगा, बहुत ही famous है, apple of discord, म meaning होता है, apple of discord मतलब कहने का, जगडे की जड़, विवाद की जड़, तो वही discord है, विवाद या ऐसहमती, तो consensus माने सहमती, discord माने ऐसहमती, यह आपका opposite हो जाएगा, mud मतलब क्या होता है, mud मतलब होता है, धेर करना, धेर मलब कहने का, निर्मान करना, essence में आप कह सकते हो, ठी ठीक है, और shape माने भी होता है, अगर shape को verb की तरह देखो, तो shape something मतलब कहने का, उसको आकार देना, उसको रूप रेखा देना, sculpture से ही मूर्ती वगरा से बना हुआ है, sculpt माने भी होता है, नकाशी करना, या फिर किसी चीज़ को आकार देना, slice आप जानते ही हो, एक पतला सा प आकार देकर बनाया, और genuine मतलब कहने का, जो पहले से ही हो, वास्तिक हो, real हो, और उसी sthiti में हो, तो इस आधार पर इन 4 option में से, इसका मतलब भी आकार देना, इसका मतलब भी आकार देना होता है, slice का कोई मतलब ही नहीं है, यहाँ पर बचा genuine जिसका मतलब है, खुद वास् इस्टेशीन देखें से सॉब्ल करेंगए देखिए यहां पर क्या ब्रॉंघ markings विकास student देशों में, today, आज की दिन, क्या होता है, आज विकास Student में, देशों में, अब देखे, आपको than दिख रहा है, than दिख रहा है, तो कही eip-r 싸 audiences पर रहा नहीं है, तो rather than या फिर और और कुछ, पर बेतर दिख रहा है, ठीक है, तो better के बाद द्यान आना चाहिए कि ना चाहिए बिल्कुल आना चाहिए तो आर के बाद क्यू आएगा ये बात पक्की है आर के बाद क्यू देखे कहाँ पर है यहाँ पर आर के बाद क्यू है यहाँ पर नहीं है यहाँ पर भी नहीं है और यहाँ पर आर के बाद क्यू है इतना द्यूर तो बेटर के बाद तुरंत द्यान आना चाहिए तो आप ज़रा आप पढ़के देखिए seem to be better than ruler health condition अब फिर पी को अगर आप यहां सुरू से मिलाएं तो in developing countries today आज विकारशील देख्शों में जो urban health condition जो शहरी स्वास्त दशाएं हैं वो seem to be better जादा अच्छी प्रतीत होती हैं ग्रामीन स्वास्त दशाओं की अपिच्छा और हकिकत भी है विकारशील देख्शों में शहरों में लोग ठीक रहते हैं स्वस्त रहते हैं ग्रामीनों में चुकी गरीबी होने की कारण वो उतना स्वस्त नहीं रह पाते हैं तो यह तो कई sense भी आपका पूरा हो रहा है urban health condition seem to be better अच्छी प्रतीत होती हैं और better के बाद यह better के बाद हिंट करता है तुरंत हमें आर के बाद क्यों लेना है मलब एक ही sentence है जिसमें आर के बाद क्यों है हमको first option choose कर लेना है थोड़ा सा meaning मिला लेना है आप answer की और पहुँच जाएंगे ठीक है आगे बढ़ते हैं 10 number question की और 10 number में आप ABC देखेंगे cards where owned by car जो थी on क्या होता है और पैसी में आया तो किसी चीज का मालिक होना तो cars were owned by car रखी जाती थी या car का मालिक हुआ करते थे कौन Cards were owned by car रखी जाती थी by किन के दौरा अब वो आपको लिखना है Only a privileged few privileged होता है विशेश अधिकार रखने वाले जो उचे दर्जे के विक्ति है या अफसर कह सकते हो privileged मतलब होता है जिसके पास विशेश अधिकार हो privileged few मतलब कहने है कुछ ऐसे लोग जो की मतलब विशेश अधिकार रखते हो बड़े सामन्ती टाइप के लोग है न तो Cards जो हैं बड़े सामन्ती लोग के दौरा रखी जाती थी and और my class of society मेरा work of society समाज का समाज का जो मेरे स्तर का work था वो क्या था was as yet untouched by it it मतलब किसके लिए है it मतलब कार के लिए है was as yet अभी तक untouched विशेश मतलब कहने का अच्छूता रहा by it इस से इस से अच्छूता रहा मतलब उनको कार नसीब नहीं हूँ यह meaning देना चाह रहे है तो पूरा ABC ही pattern बैठा हुआ है आप देख रहे हो यहाँ पे B से खतम हो नहीं सकता तो एक option आप इसी साब से कार सकते हो end से भी खतम नहीं हो सकता क्योंकि sentence end से कभी खतम नहीं होते ठीक है कोई नहीं कोई sentence last नहीं बैठा होगा तो B नहीं हो सकता A भी नहीं हो सकता क्योंकि वाज से helping वब से खतम कैसे हो जाएगा ठीक है खतम भी हो सकता है लेकिन इसके chances कम है क्योंकि यहाँ पर आपको एक relative pronoun वगएरा कुछ होना चाहिए वो special case होता है तो यहाँ पर relative pronoun who, whom, which, that, as, कहीं कुछ दिख रहा है ही कारों को रखा जाता था उस समय वही उनके मालिक होते थे and or my class of society और समाज का जो मेरे स्तर का वर्ग था was as yet untouched by it अभी तक इन से अच्छ होता था मलब अभी तक उनको कारे नसीब नहीं थी तो B के बाद C, A, B, C आपका correct option first ही है ठीक है तो आप इनको cancel करके भी इसको मार सकते हो थोड़ा सा meaning बना लोगे अगर meaning निकाल पाते हो थोड़ा सा अगर आपने अच्छा खासा reading अगरा की है तो meaning निकाल लोगे इतनी tough भी meaning नहीं है और आप correct option के और पहुँच जाओगे 11 number में क्या है select the correctly spelled word correctly spelled word आपको choose करना है तो A-R-O-G-A-N-C-E होता है ऐसी नहीं होता ठीक है तो यह fourth option आपका correct होगा arrogant वाने होता है घमंडी तो arrogance वही घमंड टाइप का meaning देता है ठीक है select the correctly spelled word यहाँ पर भी correctly बस आपको ध्यान क्या रखना है चार word अलग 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 दे देगा और चारों में से सबकी spelling अलग अलग किसी में गलत किया किसी में सही किए तो वहाँ पर आपको देखना पड़ता है correctly पूछ रहा है इंcorrectly पूछ रहा है है ना जल्दिवाजी में क्योंकि spelling correction में हमेशा आपको spelling याद हो यह जरूरी नहीं है आप logic के अधार पर भी मानते हो कि हाँ यहाँ पर डबल जी तो नहीं हो सकता यहाँ पर यह तो नहीं हो सकता है ना टी डबल आईउएन नहीं होता है तो इस तरह logic बैठागर के भी spelling के यहाँ पर डबल जी र इडबल एस होता है आर सिंगल होता है डबल जी होता है डबल एस होता है एक्रामक इस्थिती वह उसे कहते हैं जोसो कि किसी का एक्साइटेड होता है वह चीज होता है एक्रेशन गुस्सा टाइप का ठीक है आगे बढ़ते हैं थर्टी नंबर कुश्चन की और थर्टी नंबर में आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको वन वर्च अप्रिशन करना है ठीक है a military और political group that rules a country after taking power by force जबरदस्ती सक्ता को हत्या कर किसी देश का शाशन आगर किसी military और political group की दौरा चलाए जाता है उस military और political group को क्या कहते हैं जुंता कहते हैं ये वर्ड नया है अभी तक नहीं आया है ससी के एक्जाम में इस वर्ड को आप याद करेंगे ठीक है तो first option आपका correct है बाकी की meaning आप जान लीजिए emancipation माने होता है आजादी freedom ठीक है सफ्रेज क्या होता है सफ्रेज होता है right to vote मलब कहने का मत देने का अधिकार वो क्या होता ह सफ्रेज होता है जैसे women से सफ्रेज अगर आप बात करें तो महिलाओं का मत देने का अधिकार इस तरह से egalitarianism एक ऐसा विश्वास जिसमें यह हो कि समतावाद जिसे कहते है मलब कहने का सभी को समान तक अधिकार प्राप्त हो किसी के साथ बहित भाव ना हो तो समतावाद ज जुनता आपको इसका correct meaning यह मलब इसका correct explanation first option से है ठीक है फोर्टी नमबर का वनवर्ट अप्रिटीशन देखेंगे a person who leaves एक वैसा वेक्ति जो रहता है outside his native country अपने स्वादेश से दूर मलब native country होता है उसकी मातर जो उसका खुद का देश है जहां का वो citizen है वहां से दूर र बाहर रहता है अपने देश से बाहर रहने वाला उस वेक्ति क्या कहते है उसको कहते हैं विदेशिया कह सकते हैं expatriate English में ठीक है expatriate इसकी spelling भी याद रखनी है आपको third option आपका correct है indigenous क्या होता है स्वादेश्री मलब type का native indigenous को आप कह सकते हो आपने देश में निवास करने व कुछ इस तरह का है ना natal country related to है इस हिसाब से हो सकता है intrinsic मलब होता है आंतरिक है ना उसके real जैसे आंतरिक इंटरिक नेचर उसका आंतरिक प्रवत्त्री है इस हिसाब से तो intrinsic आंतरिक होता है ठीक है ना extrinsic बाहर ही होता है इस हिसाब से 50 नंबर में आप देखेंगे the workers इसका आपको क्या active है इसको passive बनाना है the workers are building the house वो क्या कर रहे है house बना रहे है building the house कौंसा टेंस है present continuous है present continuous का passive कैसे बनता है यह आर प्लस वर्प का इंजी फॉर्म का passive बनता है इसमर being verb का इंजी फॉर्म है ना तो इसमर है तो इसमर रहेगा यह जान लीजिए कि active passive में कभी भी टेंस नहीं बदलता आप देख रहे हो कि यहाँ पर और present है यह पास्ट कर दिया यह भी पास्ट कर दिया तो यह इतना तो दिमाग हम लोगों के पास भी है कि पास्ट तो ह कहीं narration देदेगा कहीं कुछ देदेगा खासकर mains के paper में तो लड़कों को पता नहीं लगता कहीं narration का rule active passive में लगा देंगे active passive का rule narration में लगा देंगे और सब गलत कर देते और एक दो option इस तरह के जरूर दिये रहते हैं कि आपके rules भी वहाँ fit हो जाते है ठीके ना तो आर आया इसको being नहीं है इसमें इसलिए काट दिया बचा एक option जिससे आप answer के और चले जाएंगे ठीके और यहां R की जगा is इसलिए है क्योंकि house आपका singular है the house is being built by the workers तो सारे rules apply करना जरूरी नहीं है बस जो इसमें rules नहीं apply हो रहा उनको काटते चले जाओ सही answer के और पहुंच जा इसका meaning आपको बताएंगे उसके बाद one by one सारे options पुट करेंगे और उसका complete meaning निकाल करके और आपको भी satisfy करेंगे ठीके तो आई यह start करते हैं पहले इसका meaning निकालते हैं और meaning इसका समझ लेते हैं जल्दी से one reading करते है when the kerosene burned जब kerosene जली the fuel in the tank जो tank below मलब नीचे जो tank था उसका जो इन्हन था would be वो क्या होगा dash pressure pressure में अब वो pressure दबाओ में होगा the fuel in the tank below मलब जो tank नीचे tank रखा था below लिखा है ना नीचे तो जो नीचे tank था उसका जो fuel है वो pressure में हुआ and or a smart circular flame और एक छोटी सी circular मतलब होता है यह गोल गोल flame मतलब होता है अगनी would appear in the burner दिखाई देगी burner में ठीक है ना एक छोटी सी circular कलर की जो आग है flame है लपट है वो दिखाई देगी burner में the valve had to be opened valve को opened खोल दिया जाना head to be opened उसे खोलना होगा to let the more kerosene vapor to let मने अनुमति देने के लिए more kerosene और ज्यादा मिट्टी के तेल को के vapor wash को to the burner burner में आने के लिए मलब valve को खोलना होगा ताकि और ज्यादा kerosene vapor जो है वो burner में आ सके and pumping resumed और pumping जो है वो फिर से resume हो सके चालू हो सके with the increase in pressure pressure में बढ़ोतरी होने से the burner flame जो burner की आग है would speed वो फैलेगी a loud voice एक तेज आवाज के लिए अब क्या भरना है वो आपको भरना पड़ेगा to lower the flame flame को कम करने के लिए the valve had to be opened valve को खोल देना होगा to reduce कम करने के लिए the pressure दबाओ को and then और तब tighten और tight कर देना होगा until जब तक की the desired flame यह चुक जो आग की लपट है लपट का size जो है वाज़ेट्यूट प्राप्त ना हो जाए जब तक की आग की size जो लपट है उसका size प्राप्त ना हो जाए तब तक हमे क्या करना पड़ेगा उसको खोला छोड़ देना होगा और जैसे हमें size मिल जाता है जितना size हमें चाहिए तो हम क्या करेंगे उसको बंद कर देंगे ठीक है you wanted the flame to be bigger अगर आप flame को और bigger करना चाहते हो you had to hit the piston again आपको फिर से piston को hit करना पड़ेगा pump stoves और pump stoves जो pumping वाले stoves है are still in vogue in vogue का मतलब होता है in fashion आज भी प्रचलन में है ठीक है तो यह पूरा का पूरा जो topic लिखा है close test का यह आपका जो घर में मिट्टी के तिल से चलने वाला stove हुआ करता था जिसमें हम pump मारते थे उधर से valve धीली करते थे अगर ज्यादा तेज जलता था तो फिर धीमा हो जाता था फिर pump मारते थे फिर तेज हो जाता था है ना तो और एक छोटी सी सलाई होती थी जिससे छेद करते थे ताकि मिट्टी का तेल जल्दी से अगर कुछ फंसा तो तुरंत निकल आए वह सारी process जिनों ने बताई है ठीक है अगर आपको इस तरह की story पता है तो आपको ये close test करने बहुत आसानी होगी otherwise ही थोड़ा सा critical हो सकता है लेकिन जिस तरह से ये 10 plus 2 के paper में पूछा गया है और options दिये हैं तो ये आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है भले ही आपको पता है या नपता हो ठीक है तो इसमें तो आप ये भी जानोगे कि कैसे हम stove का use करते है और उसको भी enjoy करेंगे और close test को कैसे इतना आसानी से भर पाते हैं वो भी आप देखोगे ठीक है ना तो हम इसको थोड़ा clear करते हैं उसके बाद one by one सारे options put करते हैं ठीक है तो आईए पहले option के और बढ़ते हैं जब kerosene जलती है तो fuel in the tank below जो tank नीचे होता है अब आप imagine करि तो fuel in the tank below जो नीचे का टेंग होता है उससे fuel would be क्या होगा प्रेशर दबाव में कैसे दबाव में होगा इंसाइड प्रेशर अप्रेशर होगा और अंडर प्रेशर अपर फ्रेशर होता है यह अक्सर यूग्सए हम्टार फ्रेशर के साथ under-presher होता है м्जए अंडर प् simple है मलब कहने का preposition जो आपको choose करना है ठीक है तो यहाँ पर आप under pressure लोगे एक phrase type में समझ सकते हो under pressure मतलब दबाव में ठीक है आप इसे note भी कर सकते हो तो kerosene जब जलती है तो fuel tank जो होता है fuel जो होता है tank का जो नीचे tank लगा होता है उसका fuel would be वो कहां होगा would be under pressure वो दबाव मे होगा and or a dash circular flame और circular flame would appear in burner burner में एक circular flame दिखाई देगी आग दिखाई देगी 17 किस प्रकार की आग slow, slowly, slower, slowest मलब कहने का would be under pressure and slowly, a small, slowly धीरे धीरे एक small circular flame एक छोटी अब यहाँ पर आप लिखोगे अगर slow circular flame तो धीमी circular अब फिर यहाँ पर article A भी लिखा है अगर यहाँ पर article A नहीं होता तो हम यहाँ slow भरते slow small circular flame तो सही हो जाता कोई दिखकर नहीं थी धीमी धीमी और small छ circular flame हो गया लेकिन अब यहाँ पर आपको article A लिखा है मतलब यह पूरा का पूरा subject है तो आप यहाँ क्या भर सकते हो एक एड़वर्ब भर सकते हो एडजेक्टिव नहीं भर सकते है ठीक है तो यहाँ पर आपको slowest adjective slower यह आपका comparative adjective हो गया है तो comparative degree हो गया और slow यह simply adjective हो गया ल जो फ्लेम है सर्कुलर आकार की गोली आकार की वूड एपियर वो दिखाई देगी इन बर्नर में ठीक है ना the valve had to be opened valve को खोलना होगा to let more kerosene vapor to the burner मलब valve को क्यों खोलना होगा to let more kerosene और ज़्यादा kerosene vapor जो है burner में आ जाए and pumping resumed और pumping को फिर से चालो किये सके आप देखते होंगे जब आप खुब सारी हाओ भरते उसके बाद जैसे ही आप valve को खोल लेते हो तो वैसे एक-दों से kerosene जो होती है वो उपर आ जाती है तो वही process कह रहा है कि more kerosene vapor to the burner कहने का और उपर आ जाए burner में इसके लिए हमें valve को खोलना होता है and pumping resumed और pumping फिर से चलो हो सके इसले भी ठीक है with the increase in pressure जैसे ही दबाओ बढ़ता है the burner flame would speed तो जैसे ही pressure हम बढ़ाते हैं जब हम pumping करते हैं तो burner की flame क्या होती है would speed वो फैलेगी dash loud voice और उसके साथ साथ क्या होती है एक voice भी आती है आवाज भी आती है तेजी से सुल सुल टाइप की ठीक है within एक तेज आवाज के अंदर या with या during तो during का भी मतलब नहीं है spread during a loud voice तेज आवाज के दोरान ही flame फैलेगी ऐसा नहीं है मलब कहने का flame भी फैलती है और साथ साथ आवाज भी उसकी तेज होती जाती है तो with आपका option यहाँ पर correct होगा मलब कहने का the burner flame would spread जो burner की flame है वो फैलेगी with a loud voice एक तेज आवाज के साथ आवाज भी बढ़ती जाती है और जो flame है वो भी बढ़ती जाती है दोनों यी चीज़े एक साथ होती है ठीक है ना तो यहाँ पर second option चूज करना था आप 19 भरेंगे to lower the flame अगर आपको flow जो stove जल रहा है flame जादा हो गई आपने हवा भर दी अब उसके बाद क्या करना है flame को आपको कम करना है तो क्या करते है the valve had to be opened उसको जो valve है उसको open करना होगा to reduce the pressure ताकि pressure कम हो जाए and then tighten और उसे fit अब देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है valve had to be opened उसे खोलना होगा आप कैसे खोलना होगा 90 नमर में देखिए partly हलका सा खोलना होगा some खोलना होगा some तो मतलब ही नहीं some opened कोई मतलब नहीं है ठीक है यहाँ पर आपको क्या है verb है तो verb के पहले क्या आएगा adverb आना चाहिए तो adverb आपको कौन सा है the valve had to be partly opened valve को partly मतलब हलका सा कुछ अंश तक open खोलना होगा reduce the pressure pressure को कम करने के लिए and then और फिर tight end और tight करना होगा until जब तक कि desired flame size was achieved जब तक कि इच्छुक flame का size नपराप्त हो जाए हम लोग यह करते हैं जब हमारा आग तेज हो जाती है तो वही यह कह रहे है the valve had to be partly opened तो हमने 19 का first option भल दिया partly हलका सा open करना होगा और इसका simple reason यह यह कि यहाँ पर verb है verb के पहले adverb भरा जाता है यहाँ पर आप देखरो adverb none है लेकिन negative adverb हमें नहीं चाहिए meaning के अनुसार बाकी यह दोनों adverb हैं ही नहीं यह pronoun हो गया यह आपका adjective होगा इसलिए partly एक मात्र adverb है जो हमें भरना होगा यहाँ पर आगे बढ़ते है the dash you wanted to flame to be bigger अगर तुम चाहते हो wanted the flame to be bigger अगर आप flame को और जादा बड़ा करना चाहते हो you had to hit the piston again आपको फिर से piston पीटना होगा फिर से hit करना पड़ेगा फिर से हवा भरनी पड़ेगी तो यदि आप चाहते हो तो ऐसा करना पड़ेगा तो इस यहाँ पर दिया भी है अगर आप flame को और बढ़ना करना चाहते हो तो you had to hit the piston again आपको फिर से piston hit करना होगा तो 20 का first option आपका correct हो गया pump stoves are still in vogue in vogue इस phrase को आप याद कर दीजे in vogue होता है प्रचलन में या in fashion fashion में आज कल के दौर में अभी भी pump stoves बिलकुल fashion में है ठीक है तो यह I hope आपने इसको एक editorial की तरह enjoy किया होगा meaning होगा और इसको close test को कैसे भनना है यह भी आपने समझा अब हम बढ़ते हैं अगले 21 number question की और और देखते हैं कि 21 question में क्या है जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पर स्नेहा said to Arjun या आपको क्या direct speech से indirect बनाना है स्नेहा said to Arjun स्नेहा ने Arjun से कहा go away चले जाओ यहाँ से तो अब यहाँ पर क्या कह रहा है order कर रही है अब आपको यहाँ पर सिर्फ इतना चेक करना है पहले आप देखे कि to go away को क्या से जोड़ते हो imperative sentence से जोड़ते हो to go away to go away to go away तीन में है इसमें नहीं है इसको आप वैसे काट देजिए अब बचा क्या यहाँ पर say two है past में tense है यह भी past में inquired भी past में say two पहले एकट जाएगा ठीक है थार्ड भी कट गिया अब पहले चौथे option में आप देखेंगे say two अरजुन से कहा चले जाओ अब थोड़ा meaning समझ यह चले जाओ क्या वो पूछ रही है कि चले जाओ अगर यह कहती कि क्या तुम जा रहे हो तो हम समझते हाँ inquire कर रही है पूछ रही है लेकिन inquire तो करने रही है वो कह रही है कि जाओ तो कह रही है या फिर कह दो आदेश दे रही है तो मलब कहने का यह inquire भी नहीं होगा बचा पहला option जो आपकी correct option हो जाएगा ठीक है तो स्नेहा ने अरजुन को आदेश दिया गी चले जाओ इसी साब से ठीक है 22 number question में देखेंगे at the micro level सूच मिस्तर पर the dialectical process of development in India dialectical process होता है मलब कहने का आप समझ सकते हो सत्य की खोज type की है ना विचारों की प्रक्रिया of development विकास की इन इंडिया भारत में has now heading towards अब वो बढ़ रही है towards another direction दूसरी दिशा में ठीक है has now बड़ी है अब has now heading तो has के बाद क्या verb का एंजी form आता है नहीं आता ना तो आप क्या या तो आप क्या करो इसमें has के साथ verb की third form लो हेडिंग कैसे करोगे भाई helping वर्ब तो रहनी चाहिए न has now heading तो helping वर्ब भी नहीं रहेगी तो फिक्या मतलब ये भी कर जाएगा no improvement इसलिए कर जाएगा क्योंकि दिया हुआ sentence में भी verb की third form नहीं है इसलिए ये भी सही नहीं है दो option भी गलत है बचा एक जिसमें is के साथ आएं जी फॉर्म दिया जो की sentence को पूरा correct करेगा इसलिए आपको लिखना पड़ेगा micro level पे dialectical process जो है development की is now heading अब वो बढ़ रही है towards another direction दूसरी जिछा में sentence को पूरा correct करेगा third option ठीक है मैं आश्चर जनुक हूँ कि what क्या one minute general एक वक्ति की बात कर रहे हैं कि क्या उसने अब हम किसी को भी समय सकते हैं क्या उसने क्या लोग सोच रहे होंगे would have thought सोचा होगा some 40 years ago लगभग 40 साल पहले 40 साल पहले लोगों ने क्या सोचा होगा if यदि you had said तुमने कहा you could heat liquid की तुम लेक्विड ready तुम तो को घरम कर सकते हो using a plastic container में अगर तुमने यह कहा होगा कि कहा कि plastic container में तुम एक liquid को घरम कर सकते हो तो 40 सौल पहले अगर तुमने ऐसा कहा तो मलब लोगों ने क्या सूचा होगा I wondered मैं आश्चर जनक था ऐसा मीनिंग दे रहा है कुछ था हमको इतना पूरे मीनिंग से मतलम नहीं है हमें सिर्फ इतना करना है मैंने मीनिंग बता दिया आपको If you, अब देख रहे हैं आप I wondered, one would have सब कुछ पास्ट में जा रहा है You could, heat सब कुछ पास्ट में और यहाँ पर भी had You had said, यहीं तुमने कहा होता था तो यहाँ पर आपको भरना क्या है आपको देखना है कौन सा वर्ब मलब कहने का इसमें improvement हो सकता है कि नहीं ठीक है तो आप देखना है, having said तो गलत हो जाएगा have said होता तो एक बार समझते head से तो वर्ब की third form इसमें भी नहीं है और have saying अगर होता भी तो हम क्यों लेते भाई इसको क्योंकि हमें क्या head सब कुछ पास्ट में दिख रहा है तो यह totally correct है तो head, पहली बात तो head के वाद said नहीं है क्योंकि head said यहीं पर दिया हुआ है having का कोई, यह option भी गलत है यह option भी गलत है और no improvement आपका बचा, यह totally correct है जो दिया हुआ, इसलिए आपको no improvement से जाना है अगर यहाँ have said भी होता ना तब भी हम head से ही जाते, no improvement से ही जाते क्यों, क्योंकि सब कुछ past में देख रहे हो sorry tense यहाँ पे you could heat है one would have the eye, सब कुछ past में दे रखा है तो हम इसको भी past में लेंगे ना हम क्यों लेंगे present में, इसलिए no improvement ही इसका होना था और यहाँ पर इसलिए भी आप choose कर सकते हो अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो यह भी choose देख रहे हो, चार तीनों option गलती है तो बचा क्या no improvement इसी से चले जाओ 24 नंबर में देखेंगे a bone of contention वही होता है apple of discord bone of contention जगडे की जड़, an issue over which एक मुद्दा जिस पर there is a continuing disagreement जिस पर लगाता disagreement बना हुआ हो, असहमती बनी हुई हो उसे कहते हैं जगडे की जड़, विवाद की जड़ तो 24 में आपका second option correct है यह कई बार repeat हुआ है, एक बार नहीं आया है कि दसो बार आ चुका होगा exam में और different exams में यह पूछा जा चुका है ठीक है न, चोटे-चोटे exams में पूछा जाता है तो इसलिए इसको आपको याद कर ले ना है, अगर नहीं पता तो ठीक है, एक बार यह कई बार close test में आया था, यह 2016 के CGL के paper में आया था और उसमें भरा कैसे था close test में आपको यह contention भर रखा था और उसके बाद यहाँ पर यह bone की जगा फिलिंदा ब्लेंक्स कर दिया था, ठीक है न तो अब वहाँ पर आपको अगर यह bone दे दिया, strong of issue of contention, cause of contention इस तरह करके भर दिया था दुनिया भर की option अब वहाँ पर आपको अगर पता है bone of contention होता तो वहाँ पर bone भर होगे तो आएगा अगर otherwise क्या हो गलत हो जाएगा तो इस तरह से close test के भी part बन जाते है contention दिया है तो आपको bone ही भरना है अगर आप वहाँ पर issue of contention, cause of contention, reason of contention, contention भर दे होता है तो गलत हो जाएगा फिर bone ही भरना पड़ेगा आपको अगला भरते हैं last question 25 number question की और 25 में आप देख रहे हो यह simply आपको क्या है, idiom दे रख जीप your lip अपने मुझ को सिल लो जैसे कहते नहीं लोगे मुझ सिल के रखो अपना बग बग बहुत कर रहे हो तो वह है जीप यह जीप मने होता है वही जीप लगाना वाला जो पैंट की जीप होती है वही वाला तो उसे मुझ बंद कर लेना तो जीप यह अपने मुझ को बंद कर लो वही मतलब ही है तो आप इसमें देखेंगे आप keep quiet about something किस चीज के बारे में चुप रहना किस चीज के बारे में चुप रहना मुझ सिल के रखना वही तो आप इसकी मीनिंग से थोड़ा सा इस तरह समझेंगे तो आपको याद करने में आसानी होगी ठीक है ना तो पहला आप्शन यहां करेक्ट था तो यह थे आज की 25 कुश्चन्स आप कमेंट करके बताईए आप अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए है ना फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में जिसमें नया पेपर आपको सौल कर आएंगे तब तक लिए गुड़ बाई थैंक्यू वेरी मुच्च हुआ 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 है